नमस्कार दोस्तों, एक तरफ तो पाकिस्तानी पायलट्स फिफ्थ जनरेशन के फाइटर जेट पर ट्रेनिंग भी शुरू कर चुके हैं, तो वहीं हमारे पास एक भी फिफ्थ जनरेशन का फाइटर जेट नहीं है। क्या-क्या कमियां हैं J31 जेट में जिस कारण भारत amca जेट के अलावा कोई और फिफ्थ जनरेशन का जेट नहीं खरीद रहा है, ये सारी डिटेल्स जानेंगे इस वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित और मैं स्वागत करता हूं आपका amit updates चैनल पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। Pakistan के एक retired air commodore Ziaul Haq Shamsi का एक बयान आया है कि भले ही Pakistan की एयरफोर्स Indian air force से साइज में फाइटर जेट्स के नंबर में काफी छोटी हो, लेकिन अब पाकिस्तानी एयरफोर्स भारत के मुकाबले में इतनी आगे होने जा रही है कि Indian Air Force को इस कमी को पूरा करने में 14 इयर्स यानी कि 14 वर्ष लग जाएंगे। तो ये 14 इयर्स का एडवांटेज पाकिस्तानी एयरफोर्स को कैसे मिल रहा है? तो जवाब है चाइनीज फिफ्थ जनरेशन के फाइटर जेट J31 के रूप में। भारत के पास इस समय जितने भी फाइटर जेट्स हैं वो या तो फोर्थ जनरेशन के हैं या ज्यादा से ज्यादा 4.5 जनरेशन के हैं। भारत के पास फिफ्थ जनरेशन के कितने फाइटर जेट्स हैं? जीरो, एक भी नहीं। ऐसे में Pakistan के पास भारत से पहले फिफ्थ जनरेशन का J31 स्टेल्थी जेट आ जाए तो पक्के तौर पर पाकिस्तानी एयरफोर्स को हमारी Indian Air Force के ऊपर बढ़त मिल जाएगी, यानी पाकिस्तानी एयरफोर्स के पास एक एज जरूर रहेगा। Pakistan के इस रिटायर्ड एयर कमोडोर ने ये बातें हवा में ही नहीं कही हैं। अभी हाल ही में एक रिपोर्ट आई है कि पाकिस्तानी पायलट्स ने चाइना में J31 जेट पर ट्रेनिंग भी शुरू कर दी है। हालांकि ये रिपोर्ट कितनी भरोसेमंद है इस पर नहीं कहा जा सकता है, क्योंकि अभी तक मात्र 3 ही प्रोटोटाइप J31 के बने हैं, इसका सीरियल प्रोडक्शन भी शुरू नहीं हुआ है। इस चाइनीज J31 जेट की बात करें तो इसमें फिलहाल दो डब्ल्यू एस थर्टीन इंजन लगाए गए हैं, जिनकी टोटल थ्रस्ट 174.4 किलो न्यूटन है। 28,000 किलोग्राम के मैक्सिमम टेक ऑफ वेट वाला यह स्टेल्थी जेट 2000 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से उड़ सकता है और इसकी रेंज 2500 किलोमीटर तक है। J31 एक बार में टोटल 8000 किलोग्राम वजन की मिसाइल्स को कैरी कर सकता है। अब यह फिफ्थ जनरेशन का स्टेल्थी जेट है तो इसमें इंटरनल बे भी मौजूद है। इसकी इंटरनल बे में 4 मिसाइल्स लगाई जा सकती हैं। इन मिसाइल्स में PL-15 जैसी air to air BVR missile भी शामिल है, जिसकी रेंज 180 किलोमीटर से भी ज्यादा है।
वैसे दोस्तों, कमाल की बात यह है कि सिर्फ चाइनीज J31 ही नहीं, Pakistan के पास एक और फिफ्थ जनरेशन के फाइटर जेट का पार्टनर बनने का ऑफर है। ये दूसरा ऑफर मिला है टर्की की तरफ से, जिनका TFX यानी कि कान फाइटर जेट तो चाइनीज J31 से भी ज्यादा कैपेबल और पावरफुल है। बात करें चाइनीज J31 की, तो दोस्तों क्या वाकई J31 जेट Pakistan को वो कैपेबिलिटीज दे सकता है जो चाइना के दूसरे स्टेल्थी जेट यानी कि j20 से मिलती या जो कैपेबिलिटी अमेरिकन F-35 जेट से मिलती है? तो जवाब है नहीं। ऐसा क्यों? तो इसके लिए हमें J31 की कमियों को भी देखना चाहिए। J31 में स्टेल्थ के लिए पुराना तरीका यानी रडार वेव एब्जॉर्बिंग मटेरियल की कोटिंग वाला तरीका अपनाया जाता है। ये स्टेल्थ बहुत ज्यादा कारगर नहीं होती है। इससे जो स्टेल्थ हासिल होती है वो आजकल के मॉडर्न रडार्स के सामने बहुत ज्यादा कारगर नहीं होती है। इसकी मेंटेनेंस भी बहुत ज्यादा होती है और ऐसी कोटिंग को थोड़े-थोड़े समय के इंटरवल पर फिर से लगाना पड़ता है। बारिश के समय भी यह कोटिंग जल्दी खराब हो जाती है। चाइना ने इसकी कॉस्ट को कम रखने के लिए इस पर कम स्टेल्थी सस्ती रैम कोटिंग की है ताकि एक्सपोर्ट मार्केट में इसे सस्ते काम चलाऊ स्टेल्थी जेट के रूप में बेचा जा सके। F-35 जैसे एडवांस्ड स्टेल्थी जेट में एम्बेडेड कारपेट स्टेल्थ टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाता है। J31 के इंजन भी फिफ्थ जनरेशन की टेक्नोलॉजी वाले नहीं हैं, जिससे इसका इंफ्रारेड सिग्नेचर काफी ज्यादा रहता है और यह जल्दी ट्रैक हो जाता है। इसकी स्पीड भी j20 जेट से कम है। फिफ्थ जनरेशन के जेट में बहुत एडवांस्ड AESA रडार लगाया जाता है, लेकिन यहां भी चाइना ने कीमत को कम रखते हुए इसमें 200 किलोमीटर रेंज वाला KLJ-7A AESA radar लगाया है। यह रडार तो बेहद सस्ते JF-17 के Block-3 वेरिएंट में भी लगाया गया है। तो JF-17 के मुकाबले काफी महंगे J31 को लेकर भी पाकिस्तानी एयरफोर्स को ज्यादा एडवांस्ड एवियोनिक्स नहीं मिलेंगे। रही बात मिसाइल्स की, तो जो PL-15 मिसाइल का एक्सपोर्ट वेरिएंट दिया जा रहा है उसकी मैक्सिमम रेंज 145 किलोमीटर तक ही है। दोस्तों J31 की इन्हीं कमियों की वजह से ही खुद चाइनीज एयरफोर्स ने इस जेट को रिजेक्ट कर दिया था। Pakistan को J31 को खरीदते समय एक झटका या सरप्राइज और मिलेगा, और वो है इसकी कीमत। वैसे तो J31 की फर्स्ट फ्लाइट 2012 में ही हो गई थी, लेकिन अभी तक भी यह सिर्फ प्रोटोटाइप स्टेज पर ही है, यानी अभी तक सिर्फ 3 ही प्रोटोटाइप बनाए गए हैं। ऐसे में अगर सिर्फ Pakistan के लिए J31 का सीरियल प्रोडक्शन शुरू किया जाता है तो इसकी पर यूनिट कॉस्ट 90 मिलियन डॉलर तक पहुंच जाएगी, जो Pakistan के लिए बहुत ज्यादा होने वाली है। इतना सब होने पर भी अगर Pakistan J31 को खरीदता है तो उनकी मौजूदा खराब इकोनॉमी उन्हें मात्र 15 से 20 J31 जेट्स खरीदने की ही सहूलियत देगी।
और इतने कम नंबर्स के साथ पाकिस्तानी एयरफोर्स को भारतीय एयरफोर्स के ऊपर कोई एडवांटेज या एज नहीं मिलने वाला है। दोस्तों, जो भी हो, अगर भारत फिर भी इसे सीरियसली लेता है और J31 के थ्रेट को काउंटर करता है तो उसके लिए भारत के पास इन जेट्स को ट्रैक करने के लिए एडवांस्ड सैटेलाइट मॉनिटरिंग कैपेबिलिटी के साथ साथ multi layered air defence system की प्रोटेक्शन भी मौजूद है। और अगर फिर भी भारत के खिलाफ किसी तरह का मिस एडवेंचर किया जाता है तो इसका जवाब देने के लिए हमारे पास बहुत बड़ी मिसाइल फोर्स भी मौजूद है। तो दोस्तों, अब आपके मन में यह सवाल आ रहा होगा कि अब भारत के पास खूब पैसे भी हैं तो भारत अमेरिका से F-35 या रशिया से su57 खरीदकर एक अच्छे फिफ्थ जनरेशन के फाइटर जेट को अपनी एयरफोर्स में शामिल क्यों नहीं कर लेता है? खासकर तब जब हमें पता है कि हमारा खुद का स्टेल्थी जेट यानी कि amca अगले सात या आठ वर्ष बाद ही इंडियन एयरफोर्स में शामिल हो पाएगा। दोस्तों, वैसे ध्यान देने वाली बात यह भी है कि भारत के पास Pakistan की तरह फिफ्थ जनरेशन के स्टेल्थी जेट को खरीदने के ज्यादा ऑप्शन नहीं है। अमेरिका से भले ही हम F-35 जेट खरीद सकते हैं, लेकिन इसके लिए अमेरिका रशिया से लिए गए S four hundred air defence system को हटाने की कंडीशन रखेगा। रशिया से su57 jets खरीदे जा सकते हैं, लेकिन इनकी कम स्टेल्थ कैपेबिलिटी से भारत सेटिस्फाइड नहीं होगा। तो प्रैक्टिकली हमारे पास अच्छे फिफ्थ जनरेशन के फाइटर जेट का कोई ऑफर नहीं है। अगर भारत भी Pakistan की तरह सस्ते, काम चलाऊ, कम कैपेबिलिटी वाले फिफ्थ जनरेशन के फाइटर जेट की तरफ जाता है तो हम रशिया से su75 checkmate jets की डील कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, फिलहाल इंडियन एयरफोर्स ने यह साफ कर दिया है कि किसी भी तरह के फिफ्थ जनरेशन के फाइटर जेट को विदेशों से नहीं खरीदा जाएगा। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि इंडियन एयरफोर्स को अब यह बात अच्छी तरह से समझ आ चुकी है कि अगर हमें कोई लड़ाई जीतनी है तो हम उसके लिए विदेशी फाइटर जेट्स पर ज्यादा निर्भर नहीं रह सकते हैं। लड़ाई के समय कुछ पता नहीं कब अमेरिका या रशिया हमें इंजन्स, स्पेयर पार्ट्स या मिसाइल्स की सप्लाई बंद कर दे या इन्हें बहुत महंगी कीमत पर बेचने लग जाए। ना ही ये देश लड़ाई के समय हमारी जरूरतों के हिसाब से हथियारों का प्रोडक्शन बढ़ाएंगे। तो ऐसे में इन स्ट्रेटेजिक एसेट्स की कमी हमें लड़ाई में हारने को मजबूर कर सकती है। इसलिए भारत अब अपने ही देश में बन रहे amca स्टेल्थी जेट की प्रोग्रेस को सपोर्ट कर रहा है, ताकि लड़ाई के समय हम जितना चाहें उतना प्रोडक्शन बढ़ा सकें। समय समय पर अपनी जरूरतों के हिसाब से इनमें अपग्रेड्स करके नए सेंसर्स और नई ज्यादा कैपेबल मिसाइल्स को भी जोड़ सकें। अगर Pakistan ने amca जेट के बनने से पहले टर्की से कान जेट या चाइना से J31 जेट्स खरीद लिए तो पाकिस्तानी एयरफोर्स को कुछ समय के लिए इंडियन एयरफोर्स के ऊपर एक एज या कहें कि एडवांटेज जरूर मिल जाएगा।
इंडियन एयरफोर्स को उम्मीद है कि रशिया से लिए गए S400 जैसे एयर डिफेंस सिस्टम के साथ साथ जो multi layered air defence system Bharat के पास मौजूद हैं, वे Pakistan को जो फिफ्थ जनरेशन जेट लेने से एज मिलेगा उसको न्यूट्रलाइज कर देंगे। वैसे भी Pakistan की इकोनॉमी की इस समय जो हालत चल रही है उसे देखकर लगता नहीं है कि Pakistan टर्की या चाइना से फिफ्थ जनरेशन के दो इंजन वाले बहुत ज्यादा मेंटेनेंस वाले जेट्स को खरीद पाएगा, और अगर खरीद भी लेता है तो ज्यादा नंबर्स में नहीं खरीद पाएगा। इसलिए भारत Pakistan से फिफ्थ जनरेशन के फाइटर जेट्स की रेस में कुछ समय के लिए पिछड़ने का रिस्क भी लेने को तैयार है। एक बार amca जेट का सीरियल प्रोडक्शन शुरू हुआ तो भारत की एयरफोर्स फिर से कहीं ज्यादा सुपीरियर हो जाएगी और जो एयर डोमिनेंस वाली सुपीरियरिटी चाहिए होगी वो हमारे स्वदेशी टेक्नोलॉजी वाले जेट से हमें मिलेगी, जो लड़ाई के समय हमारे जीत की गारंटी बन जाएगी। दोस्तों, आपकी राय में क्या Pakistan और चाइना की चुनौतियों को देखते हुए भारत को अमेरिकी F-35 जेट्स खरीद लेने चाहिए या अपने खुद के amca जेट को ही जल्दी तैयार करने पर जोर देना चाहिए? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। दोस्तों, उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।